राश्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत की केंद्रिय शैक्षिक प्रध्योगी की संस्थान द्वरा प्रस्थु थे विज्ञान शिक्षा पर आधारित धुनी कार्यक्रमों की शंकला ज्ञान विज्ञान इस शंकला में आज प्रसुत है कार्यक्रम वह बारिश का दिन तनु मा के साथ छुट्टियों में नाना जी के पास आई हुए है तनु की नाना जी आजकल तनु के साथ छोटे बच्ची की तरह हो गए है वैसे वो शहर के जाने माने डॉक्टर है पर अब रिटायर हो चुके है और सुभा शाम कुछ समय के लिए घर पर ही मरीजों को देखते है नाना जी के साथ तनु रोज सेर करने जाती है पर आज बारिश के कारण दोनों घर में बैठ कर कैरम खेल रहे हैं वैसे तनु हाथ पारिश ने तो हम दोनों को घर पर ही रोक रखा है पर कैरम का केल खूब जमा ना जाने कितने समय के बाद कैरम बोड को हाथ लगाया आज में पिर भी एक खिलाडी को हरा दिया नाना जी मैं तो हार गर भी जीत गई हूँ यह कैसी अजीब बात है देखिये ना आप चाहे हारे या जीते हर बार आपको मुझे कहानी सुनाने का एनाम तो देना ही पड़ता है यह बात तो है अच्छा ठीक है यह बताओ आज कौन सी कहानी सुनोगी परियों की या जादू गर की ना परियों की ना जादू वाली मुझे तो वैसी ही कहानी सुनाईए जैसे हर दिन सुनती हूँ मैं आपसे अच्छा बेटा तरू तेरे डॉक्टर नाना के पास तो बीमारी रोगी और उनके स्वस्थोने की कहानी आई यह बस लेकिन एक बात तो है आपकी कहानिया परियों की कहानी से अधिक रोचक और मज़ेदार होती है अच्छा, हाँ, और क्या, तुसुनाईए न, जल्दी सुनाईए, जल्दी सुनाईए अरे सोच ने तु दो, मैं किसकी कहानी सुनाओं, देखो अरे जीवन काका, अरे अरे, आओ जीवन, क्या बात है बाबुझी, ऐख सुवा से, बुखार सा लग रहा है, सिर में भी दर्द है, बुखार? अरे बारिश में भीग तो नहीं गए कहीं, आओ, अभी देखता हूँ, आओ, इधर आओ, जी, यहां लेड़ जाओ, जी, लग रहा है बुखार, अरे बेटे तनू, जी, जर अंदर से धर्मा मीचो तो ल आओ, आओ, खासी भी है तुम्हें, जरा जबान दिखाओ तो, जी, आओ, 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 पेट भी गडबड है तुमारा तो, एक मिट दिखो, यह बारिश की वैसे हुआ है, पहली बारिश में थोड़ा साफधान दा करो, जी, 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 अरे बदलते मोसम का असर तो होत आओ, जी, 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 आ ला बेटा, जी, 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 जरा मूँखोलो, केसे जीब के नीचे रख लो, दॉक्तर सहाब ने धर्मा मीटर लगा कर, जीवन का बुखार देखा तो हलकी हरारत थी उन्होंने जीवन काका को दवा दी और आराम करने के लिए कह दिया जीवन चला गया नाना जी को लगा जब वो धर्मामीटर लगा कर जीवन का बुखार देख रहे थे तो तनु कभी उन्हे और कभी धर्मामीटर को ध्यान से दे अरे तनू, जी, क्या बात है, कोई कहानी सोच रही है अपने नाना को सुनाने के लिए है नाना जी, मैं सोच रही थी, जब पुराने समय में थर्मामीटर नहीं थे, तो डॉक्टर मरीज का बुखार कैसन आपते थे बेटी तनू, ये समझ लो कि इसका उत्तर अपने आप में एक मज़ेदार कहानी है, तो फिर आज वही कहानी सुनाई है ना सुनो, जी, जब थर्मामीटर नहीं था ना, तब डॉक्टर रोगी को छू करी, उसके जुर, यानी बुखार का अनुमान लगाने की कोशिश करते थे लेकिन अनुमान से शरीर में कितना डिकरी बुखार है, ये पता लगाना तो कटिन होता होगा एकदम ठीक बात कहीं तूने बिटा, इसी लिए तो चिकित्थकों के मन में सही सही बुखार बताने वाले किसी उपकरन के निर्मान की बात आई थी ओ, दुनिया का सबसे पहला थर्मामीटर किस ते बनाया था? ये जानने के लिए तो तुम्हें लगबख 400 वर्ष पीछे इतिहास में जाना होगा और बिटिया वो भी अपने देश से दूर विदेश में तो चलिए ना, मैं तो तयार हूँ इस इतिहास यात्रा के लिए, चलिए ना आच्छा तो चलो ये यूरूप के एक देश इटली की घटना है, बिटा तब वहाँ एक चिकित्थक थे, डॉक्टर सेक्टोरियस दुनिया का सबसे पर्थम थर्मामीटर बनाने कश्रे उन्हीं को दिया गया है अच्छा हाँ, पहला थर्मामीटर देखने में इतना विच्चित्र था कि जब डॉक्टर इस से किसी रोगी का बुखार देखते, तो हसी आ जाती थी नाना जी, हसना तो सेहत के लिए अच्छा होता है वैसे कैसा था उनका बनाय थर्मामीटर? पटे, एक दम अलगाकार था अच्छा बिलकुल अलगाकार का था ये पहला थर्मामीटर उससे बुखार देखने के लिए डॉक्टर को पानी में उठते बुलबुले गिनने पड़ते थे अच्छा अर्थाथ, ज्यादा बुलबुलों का मतलब होता था तीज बुखार कम बुलबुले हो, तो थोड़ा बुखार लेकिन पानी में उठने वाले हवा के बुलबुलों का बुखार से क्या संबन हो सकता है बिटिया रानी, वही मज़ेदार बात सुनो वो थर्मामीटर भी शीशे की एक लंबी ट्यूब या नली के आकार का था जो पीच में कई जगे मुड़ी हुई थी अच्छा, हाँ बेटा, उसके एक छोर पर शीशे का एक छोटा सा गलोब था अच्छा, हाँ, और नली का दूसरा छोर खुला हुआ था वाँ, शीशे के गलोब वाला थर्मामीटर लेकिन बुखार कैसे देखते थे उस थर्मामीटर से बताते हैं बेटा बताते हैं देखो जिसे बुखार होता डॉक्टर उसके मूँ में नली का गलोब वाला भाग रखते उसके बाद नली का दूसरा छोर एक खुले बर्तन में भरे पानी के अंदर डाल दिया जाता फिर मूँ में रखा गलोब शरीक के तापान से गरम होने लगता अब गलोब गरम होता तो उसमें मौजूद हवा भी गरम होकर फैलने लगती और नली के मुड़े हुए हिससे मैसे होकर दूसरे छोर पर पानी से भरे बर्तन में पहुँचने लगती लेकिन बुखार बेटा बताता हूं सांस लेने दे पूरा आदमी सुन ध्यान से तुम तो जानती हो कि हवा पानी से हलकी होती है न इसलिए वो बुलबुलों के रूप में पानी से बाहर निकलती जाती है शरीर का तापमान जितना अधिक होता उतने ही ज्यादा बुलबुले बनते और डॉ और बुखार का अनुमान लगा लेते हैं लेकिन एक बात क्या देखो पहले प्रियोग के समय देखा जा चुका था कि सामान ने तापमान वाले विक्ती के मूँ में गलोब से पानी में कितने बुलबुले निकलते थे यानि बुलबुलों की संक्या जितनी अधिक होती खुल-खुल ठीक एकदम ठीक लेकिन बात तो तब भी अनुमान पर ही डिकी होती न हाँ बेटा ये तो बात सही है क्योंकि तापमान नापने का कोई तरीका तो तब ठानी हाँ जी इस तरह गलोब और बुलबुलों वाला थर्मामीटर जी दुनिया का पहला थर्मामीटर म अपमान का अनुमान लगाना मुश्किल था जी इसलिए उसमें आगे विकास और सुधार होते रहे अच्छा आधूनिक थर्मामीटर जैसे आकार वाला थर्मामीटर फ्रांस में सन 1654 में बना पर इसमें पारे के स्थान पर अलकोहल भरा होता था जी और तापमा नापने के लिए उस पर मोती लगे होते अच्छा आज इसे निशान नहीं होते थे बेटा वाँ मोतियों से जड़ा थर्मामीटर नहीं बेटा वो सच्चे मोती नहीं होते थे मोती जैसे होते थे अच्छा और बाद में अलकोहल का स्थान पारे या मरकरी ने ले लिया जी और फिर शरीर का तापमान कितना है इसे जानने का पैमाना भी विक्सित कर लिया गया बेटा वो किस ने किया वो बेटा जन्मनी में प्रसिद भौतिक शास्त्री हुए है उन्ही के नाम पर इसे फॉरिन हाइट स्केल नाम दिया गया अजकल तो तापमान का सेल्सियस पिमाना कामें लाया जाता है या बेा इसका श्रे प्रशिद्य वैग्यानिक सेल्सियस को जाता है अच्छा उन्होंने इसका विकास सन 1742 में किया था जी और फिर उननीस्वी सदी के आते आते आज के उपयोग में आना वाला थर्मामीटर बना लिया गया अच्छा वेसे बेटा जी बुखार अपने आप में बीमारी नहीं उसका लक्षण है जी बुखार भी कई तरह के होते हैं बीटा उनसे संकेत मिलता है कि शरीर में कोई रोग है अच्छा थर्मामीटर से रोगी के शरीर का सही तापमान जान कर डॉक्टर आगे जाज करके इलाज शुरू करते हैं नाना जी आज कल तुम बजार में नए से नए आदूने थर्मामीटर आए हैं आज कल बिना पारे वाले थर्मामीटर बन गए हैं ये अधिक सुरक्षित होते हैं बेटे इसे डिजिटल थर्मामीटर कहते हैं अच्छा डिजिटल थर्मामीटर से बुखार कितना है ये जानने के लिए प्रतीक्षा नहीं करनी पड़ती बेटा लगाते डिजिटल थर्मामीटर सही तापमान बता देता अरे वाह पर बेटा डिजिटल थर्मामीटर महंगे होने के कारण अभी भी ज्यादा चलन में नहीं है हाँ और इस बार जब किसी को बुखार होगा तो हम डिजिटल धर्मामेटर से ही देखेंगे हाँ क्यों नहीं क्यों नहीं बेटा और बेटे अब नेत्रहीन लोगों को बोलकर बुखार बताने वाला थर्मामेटर भी बन गया है वाँ क्योंकि नेत्रहीन तो थर्मामेटर पर आई रीडिंग को नहीं बढ़ सकते बिलकुल बिलकुल बेटा ये थर्मामेटर तापमान दिखाता नहीं जी बोलकर बतला देता है नाना जी मैंने देखा है कि छोटे बच्चों का बुखार देखना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि वो लगातार अपने हाथ पैट चलाते रहते हैं सही कह रहे है बिटा लेकिन एकदम छोटे शिशू का बुखार देखने के लिए भी विशेश प्रकार का थर्मामीटर बना लिया गया है अच्छा इसे क्या करते हैं कि बच्चे के कान में लगाकर बुखार कितना है ये जान लिया जाता है अरे वाँ और शिशू को जरा भी परेशानी नहीं होती बाँ ये तो बड़े मज़ेदा जान करी दी अपने नाना जी है ना अरे वेटा नाना किसका हूँ हाँ तो बच्चो बातों ही बातों में तनू ने अपने नाना जी से सीखी कितने ही नई नई बाते क्यों? तुमने भी सीखी न तो भई इसके बारे में अपने साथियों से भी चर्चा करना बचों, आज का ये कारिक्रम डॉक्टर यतीश अगरवाल की चिकेटसा विज्ञान की कहानिया नामक पुस्तक से ली गई एक कहानी पर आधारित है वह बारिश का दिन अभियाव सुन रहे थे कारिक्रम विश्य संयोजन डॉक्टर जितेंद्र सिंग आलेख दिवेंद्र कुमार नर्मान संचालन प्रभुदयाल खटर कलाकार जेमिनी कुमार सतीश ककल नीतु जांजी और मिताली तकनीकी नर्देशन पुष्पलता कुमार न नर्मान एवं प्रसुती वंदना अरिमर्दन्द